आप देख रहे हैं दखल NEWS.
केंद्रीय कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, जल्द मिलेगा सातवें वेतन आयोग का लाभ। कांग्रेस दफ्तर पर राहुल, प्रियंका और रॉबर्ट वाड्रा के पोस्टर, बीजेपी ने कांग्रेस को लिया निशाने पर। मध्य प्रदेश के कांग्रेसियों ने राहुल को बनाया प्रधानमंत्री, कांग्रेस ने कहा कार्यकर्ता उत्साह में। डॉक्टर ने किया ड्राइवर का कत्ल, कई टुकड़े कर तेजाब में डाले। और खजुराहो में विदेशी पर्यटक की दीवानगी, सड़कों पर किया मस्ती में डांस। नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। मोदी सरकार ने सरकारी कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग का लाभ देना शुरू कर दिया है और इसी कड़ी में केंद्रीय विश्वविद्यालयों के शिक्षकों और कर्मचारियों के लिए भी बड़ी खुशखबरी आई है। ताजा जानकारी के अनुसार मानव संसाधन मंत्रालय ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके अनुसार केंद्रीय विश्वविद्यालय के कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग का लाभ देने के लिए रास्ते साफ कर दिए गए हैं। मानव संसाधन मंत्रालय के नोटिफिकेशन के अनुसार सातवें वेतन आयोग का फायदा शिक्षक, शैक्षणिक कर्मचारी, रजिस्ट्रार, फाइनेंस ऑफिसर और कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन को 1 जुलाई 2017 से मिलेगा। इसका मतलब है कि इन कर्मचारियों को सरकार 19 महीने का एरियर भी देगी। सरकार के इस कदम के बाद तीस हजार शिक्षकों और कर्मचारियों को फायदा पहुंचेगा। इन सब के अलावा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, कॉलेज प्रिंसिपल और प्रो वाइस चांसलर का अनाउंस और भत्ता भी सरकार द्वारा बढ़ा दिया गया है। सातवें वेतन आयोग लागू होने से अब इनको ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपए का अनाउंस मिलेगा। वाइस चांसलर को नौ हजार और पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज के प्रिंसिपल को छह हजार सात सौ पचास रुपए का अनाउंस मिलेगा। वहीं केंद्र सरकार ने सेंट्रल यूनिवर्सिटी से पीएचडी करने वाले छात्रों को स्कॉलरशिप में भी बढ़ोतरी दी है। लोकसभा चुनाव करीब हैं और इससे पहले दिल्ली में कांग्रेस मुख्यालय के बाहर प्रियंका गांधी, राहुल गांधी और रॉबर्ट वाड्रा के पोस्टर नजर आए। इन पोस्टरों को हालाँकि नगर निगम ने हटा दिया, लेकिन इन पर सियासत शुरू हो चुकी है। इसी को लेकर भाजपा ने भी रॉबर्ट वाड्रा, राहुल गांधी और कांग्रेस पर निशाना साधा है।
कांग्रेस के राष्ट्रीय मुख्यालय में प्रियंका गांधी को दफ्तर मिल गया है और उनकी नेम प्लेट भी लगाई गई है। कांग्रेस दफ्तर के आसपास प्रियंका, राहुल और रॉबर्ट वाड्रा के पोस्टर भी लगाए गए हैं, जिन्हें बाद में हटा दिया गया। लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटी कांग्रेस ने प्रियंका वाड्रा को महासचिव नियुक्त किया है। उन्हें पार्टी मुख्यालय में दफ्तर दे दिया गया है और उनके दफ्तर के बाहर उनकी नेम प्लेट भी लगाई गई है। खबर है कि गुरुवार शाम बुलाई गई कांग्रेस महासचिवों और विभिन्न राज्यों के प्रभारियों की बैठक में भी प्रियंका गांधी मौजूद रहेंगी। इधर भाजपा नेता संबित पात्रा ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि दिल्ली में अपराधियों के पोस्टर लगे हैं और दोनों अपराधी जेल से बाहर हैं। रॉबर्ट वाड्रा के पास लंदन में आठ से नौ प्रॉपर्टी हैं, जिसे उन्होंने डिफेंस डील में मिलने वाली दलाली से खरीदा है। संबित पात्रा ने कड़ा प्रहार करते हुए कहा कि कांग्रेस मुख्यालय के बाहर दो अपराधियों के पोस्टर लगे हैं, दोनों जमानत पर बाहर हैं। इनमें से एक पर नेशनल हेराल्ड मामले में आरोप है, वहीं दूसरे रॉबर्ट वाड्रा हैं, जिनसे मनी लॉन्ड्रिंग मामले में परिवर्तन निदेशालय पूछताछ करेगा।
आज वो ईडी के सामने प्रस्तुत होने वाले हैं। उस विषय में कुछ बड़े खुलासे आज हम आपके सामने करेंगे, जो कि कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी को दहला के रख देगी। आज सुबह जब हम जगे, टीवी ऑन किया हमने, तो हमने देखा दो अपराधियों के पोस्टर लगे हुए थे कांग्रेस पार्टी के दफ्तर के सामने। दोनों ही अपराधी बेल पे बाहर हैं। पाँच हजार करोड़ रुपए गबन करके नेशनल हेराल्ड केस में और 600 करोड़ रुपए इनकम टैक्स नहीं भर के राहुल गांधी जी अपराधी नंबर वन, और उसी पोस्टर में अपराधी नंबर दो जो आज पेशी जिनकी हो रही है ईडी के सामने, रॉबर्ट वाड्रा।
राहुल गांधी की भोपाल में होने वाली सभा से पहले उन्हें प्रधानमंत्री बताने वाले पोस्टर लगाए गए हैं। कांग्रेस इसे कार्यकर्ताओं का उत्साह बता रही है, वहीं बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए हैं। लोकसभा चुनाव के नतीजे क्या होंगे, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन कुछ उत्साही लाल कांग्रेसियों ने राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बना दिया है। भोपाल में राहुल गांधी की रैली से पहले मध्य प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के बाहर लगा पोस्टर, जिसमें राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बताया गया है। इन पोस्टर्स में राहुल के साथ प्रियंका वाड्रा भी नजर आ रही हैं।
तो ये कांग्रेस कार्यकर्ताओं का उत्साह है, जोश है, उसने होर्डिंग लगा दिए हुए हैं। कांग्रेस पार्टी की तरफ से इस तरह का कोई प्रचार प्रसार नहीं किया जा रहा है। और अभी तो महागठबंधन में कब क्या होगा, समय के अनुसार सब तय होगा, कौन नेता होगा और किसको कितनी सीटें मिलती है, सब बात का विषय। हम इस पर अभी चर्चा नहीं करना चाहते। हमारा तो पहला लक्ष्य है मोदी को सत्ता से बाहर करना, भाजपा की सरकार को सत्ता से हटाना, कांग्रेस समर्थित जो महागठबंधन की सरकार बनाना, ये सब बात का विषय बाद में तय होगा। लेकिन किसी कार्यकर्ता ने यदि उत्साह से लगा दिया, जोश से लगा दिया, तो निश्चित तौर पर हम उनसे चर्चा करेंगे कि समय के पहले इस तरह की बातें उचित नहीं।
भोपाल में राहुल गांधी 8 फरवरी को किसान आभार सम्मेलन में भाग लेंगे। कांग्रेस के इस अति उत्साह पर बीजेपी नेताओं ने भी तंज कसा है और कहा कि कांग्रेस कुछ ज्यादा ही जल्दबाजी में है।
ऐसा लगता है कि कांग्रेस बहुत जल्दबाजी में है।
वास्तव में ये एक प्रकार से प्रजातंत्र में जनता का अपमान है, क्योंकि चुनाव के पूर्व ये जनता के हाथ में है कि वो किसको बहुमत देती है और वास्तव में जनता के फैसले का इंतजार करना चाहिए जो जल्दबाजी में ये किया गया है।
समय ब्रेक का है, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे, आप देखते रहिए दखल न्यूज।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। पत्नी से अवैध संबंध के नाम पर बदनाम करने की धमकी देने वाले एक शख्स की एक डॉक्टर ने नृशंस हत्या कर दी। हत्या के बाद डॉक्टर ने मृतक के टुकड़े टुकड़े करके तेजाब में डाल दिया। पुलिस को इस बारे में सुराग मिला तो डॉक्टर को शव के टुकड़े करते रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। ये सनसनीखेज वारदात होशंगाबाद की है। होशंगाबाद में हैवानियत का ऐसा ही एक मामला सामने आया है। जहाँ एक हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सुनील मंत्री ने अपने ड्राइवर वीरेंद्र पचौरी को ऐसी मौत दी कि किसी की भी रूह कांप जाए। इटारसी के सरकारी अस्पताल में पदस्थ हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सुनील मंत्री को पुलिस ने ड्राइवर की हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि डॉक्टर मंत्री के ड्राइवर वीरेंद्र पचौरी उर्फ वीरू अपनी पत्नी के साथ अवैध संबंध के नाम पर बदनाम करने की धमकी दिया करता था। इसी के डर से डॉक्टर ने वीरू को तीन फरवरी को अपना ड्राइवर रख लिया था। इसके बाद भी वह लगातार डॉक्टर को धमका रहा था। तंग आकर डॉक्टर ने वीरू की हत्या कर दी और शव के टुकड़े कर गलाने के लिए एसिड में भरे ड्रम में डाल दिए। पुलिस ने डॉक्टर को शव के टुकड़े करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। डॉक्टर की पत्नी का एक साल पहले ही निधन हो चुका है।
एक वीरेंद्र उर्फ वीरू पचौरी नामक युवक है जो कि बालागंज क्षेत्र का रहने वाला है। ये उसको काटा है इन्होंने। सबने एक इंजेक्शन उसको दिया। उसका डॉक्टर साहब का कहना है कि कंपोज का इंजेक्शन लगा जिससे वो बेहोश हो गया। इसके बाद जो सर्जिकल नाइफ रहता है ये बड़ा शार्प रहता है, उससे उसका जैसे वो बेहोश हुआ तो उसके बाद उसका गला रेत दिया। लगभग शाम पाँच से छः बजे की घटनाक्रम में हुआ पूरा ये। और उसके बाद इन्होंने जो है और जो यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर पे उसकी हत्या करने के बाद उसके शव को ये ऊपर बाथरूम में ले गए और वहाँ पे जो है तीन आरियों की सहायता से उसके शव को कई भागों में इन्होंने टुकड़ों में काटा और उसको फिर जो इन्होंने एक ड्रम रखा था और पहले से एसिड खरीद के रखा हुआ था, उस ड्रम में एसिड पूरा भर के छोटी छोटी बॉटलों का, उसके बाद जो है वो वो टुकड़े छोटे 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 जो शरीर के वो मृतक के शरीर के, उसमें उन्होंने डाल दिया।
ड्राइवर वीरेंद्र ने दांत में दर्द की शिकायत डॉक्टर मंत्री से की। डॉक्टर ने उसे घर में बेहोशी का ही इंजेक्शन दे दिया और फिर उसी का गला रेत कर हत्या कर दी। पुलिस के मुताबिक मंगलवार को एक मुखबिर से मिली सूचना के आधार पर पुलिस आनंद नगर स्थित डॉक्टर मंत्री के घर दोपहर 12 बजे पहुँची तो डॉक्टर सुनील मंत्री बाथरूम में आरी से वीरेंद्र के शव के टुकड़े करते हुए मिले। साथ ही पुलिस को घर में एसिड से भरा ड्रम भी मिला, जिसमें शव के टुकड़े पड़े हुए थे। इसके अलावा बाथरूम में एक अन्य टब में शव के कई टुकड़े मिले हैं। पुलिस के अनुसार शव के 12 टुकड़े बरामद हुए हैं। पुलिस ने बताया कि डॉक्टर मंत्री की पत्नी सुषमा मंत्री बुटीक चलाती थी। उनकी एक साल पहले मौत हो गई। उनकी बुटीक में वीरेंद्र पचौरी की पत्नी रानी भी काम करती थी। सुषमा की मौत के बाद भी रानी का डॉक्टर मंत्री के घर आना जाना था। इसके चलते वीरू को शक था कि डॉक्टर मंत्री से उनकी पत्नी के अवैध संबंध हैं। डॉक्टर ने वीरू की धमकियों से तंग आकर ही उसे सोलह हजार रुपए मासिक वेतन पर ड्राइवरी के लिए रखा था। छत्तीसगढ़ विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत के अभद्र व्यवहार का शिकार पत्रकारों ने उनका विरोध किया है। रायपुर प्रेस क्लब ने भी विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत के असंयत व्यवहार की तीव्र निंदा की है। कांग्रेस नेताओं के सिर सत्ता का नशा चढ़ गया है। रायपुर प्रेस क्लब ने कहा कि विधानसभा अध्यक्ष के पद पर बैठे व्यक्ति से पत्रकारों से संवेदनशील व्यवहार की अपेक्षा की जाती है, लेकिन यह अत्यंत खेद का विषय है कि छत्तीसगढ़ विधानसभा अध्यक्ष ने अपने पद की गरिमा के विपरीत आचरण करते हुए पत्रकारों के प्रति असंवेदनशील व्यवहार का प्रदर्शन किया। रायपुर प्रेस क्लब अध्यक्ष डामू आम्बेडारे ने महंत के व्यवहार की निंदा की है और आगाह करते हुए कहा कि भविष्य में यदि पत्रकारों के प्रति किसी भी स्तर पर दुर्व्यवहार किया जाता है तो इसका विरोध किया जाएगा। प्रेस क्लब अध्यक्ष दामू आम्बेडारे ने कहा कि इस मामले को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को संज्ञान में लाकर एक यह सुनिश्चित करने का आग्रह किया जाएगा कि जल्द से जल्द पत्रकार सुरक्षा कानून अस्तित्व में लाया जाए और हर स्तर पर पत्रकारों की प्रतिष्ठा पर आघात करने वाले व उनका अपमान करने वालों पर समानता के सिद्धांत के तहत कार्रवाई की जाए। विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत ने जांजगीर में जो कुछ पत्रकारों से कहा उसे कतई उचित नहीं कहा जा सकता। छत्तीसगढ़ में प्रतिपक्ष भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश मुख्यालय में पत्रकारों के उत्पीड़न के मामले में रायपुर प्रेस क्लब सहित छत्तीसगढ़ का समूचा मीडिया जगत आंदोलित है। भाजपा कार्यालय में पत्रकारों के उत्पीड़न के खिलाफ रायपुर प्रेस क्लब के तत्वाधान में पाँच दिन से अनिश्चितकालीन धरना चल रहा है। इस बीच विधानसभा अध्यक्ष श्री महंत ने भी अपने अनुचित व्यवहार से यह प्रतीत करा दिया है कि सत्ता का नशा कैसे सर चढ़कर बोलता है। सत्ता पक्ष की ओर से विधानसभा अध्यक्ष जैसे प्रतिष्ठित पद पर आसीन व्यक्ति ने संकेत दे दिया है कि उनके मन में लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के प्रति कितना सम्मान है। रायपुर प्रेस क्लब अध्यक्ष ने कहा कि प्रदेश में किसी भी स्तर पर पत्रकार साथी के स्वाभिमान को आहत करने वालों को इस स्थिति में नहीं लाया जाएगा। यदि श्री महंत ने की घटना के लिए खेद प्रकट नहीं किया तो रायपुर प्रेस क्लब द्वारा पत्रकारों के सम्मान में उनके विरुद्ध भी निर्णायक मोर्चा खोल दिया जाएगा। छतरपुर कोतवाली से महज 100 मीटर की दूरी पर बीते दिनों चार बदमाशों ने एक दुकान पर पहुंचकर कई राउंड फायर किए। दहशत के कारण दुकानदार अपनी दुकानें बंद करके भाग गए। छतरपुर में इन दिनों गुंडे बदमाशों के हौसले बुलंद हैं। कोतवाली के पास बदमाशों ने जमकर फायरिंग की। दहशत में आकर व्यापारी अपने दुकानें बंद करके भागे। पूरी घटना वहाँ लगे सीसीटीवी कैमरों में कैद हो गई है। सीसीटीवी कैमरे की मदद से पुलिस ने चार बदमाशों पर मामला दर्ज किया और दो आरोपियों को गिरफ़्तार कर लिया गया। घटना की वजह पैसों का लेन देन बताया जा रहा है। आए दिन शहर में हो रही फायरिंग की घटनाओं से लोगों में दहशत का माहौल बना हुआ है।
ये कुछ दिन पूर्व की घटना है, कोतवाली क्षेत्र की घटना है। इसमें प्रकरण पंजीबद्ध किया गया था। दो आरोपी सानू जादूगर और एक सरोज करके है, दो लोग गिरफ्तार किया गया है। जो फुटेज में जो वेपन दिखाई दे रहा है उसको भी जब्त किया गया है। दो लोग अभी फरार, उनकी तलाश जारी है।
छत्तीसगढ़ के गरियाबंद में लुटेरों ने एटीएम को उखाड़ कर ले जाने का प्रयास किया। लुटेरों ने एटीएम को रस्से से बांधा और फिर उसे गाड़ी से खींचने का प्रयास किया, लेकिन पुलिस के आ जाने से लुटेरे कामयाब नहीं हो पाए। गरियाबंद में पंजाब नेशनल बैंक के एटीएम को लूटने की कोशिश की गई। लुटेरे इसमें कामयाब नहीं हो पाए तो उन्होंने रस्से से एटीएम को बांधकर गाड़ी से खींच कर ले जाने का मन बना लिया और वो एटीएम को उखाड़ पाते कि पुलिस की नजर उन पर पड़ गई। पुलिस की पीसीआर में इन लुटेरों का पीछा किया। जल्दबाजी में लुटेरों का पिकअप वाहन नदी में फंस गया। पुलिस ने घायल हुए लुटेरे को धर दबोचा, लेकिन बाकी लुटेरे फरार हो गए। पुलिस उन्हें तलाश रही है। लुटेरे एटीएम में लगे सीसीटीवी कैमरे भी उखाड़ ले गए थे। समय ब्रेक का है। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। आप देखते रहिए दखल न्यूज।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। विश्व पर्यटक स्थल खजुराहो की मूर्तियाँ किसी को भी बावरा कर सकती हैं। ऐसा ही हुआ एक विदेशी पर्यटक बॉबी वायर के साथ। खजुराहो की स्थापत्य कला देखकर वह खुशी से सड़कों पर झूमने लगा। बॉबी का वीडियो खूब वायरल हो रहा है। खजुराहो की सड़कों पर नाचते, मस्ती में झूमते ये बॉबी वायर, इनका ये वीडियो खूब वायरल हो रहा है। बॉबी ने खजुराहो की प्रतिमाओं और स्थापत्य कला को करीब से देखा और उसे समझने की कोशिश की। बॉबी खजुराहो को देखकर मंत्रमुग्ध हो गए और भावावेश में सड़कों पर नृत्य करने लगे। अपनी ही मस्ती में बॉबी को किसी का कोई ख्याल तक नहीं रहा और वह यहाँ वहाँ नाचते नजर आए।
Dancing is what will bring the world together. And today of all days, with the sun coming down upon the people, this is a day to dance, a day to be happy, a day for all of us to come together in unity for the world and for each other and for the kids and the families and all of us.
सीबीआई के उपयोग को लेकर केंद्र सरकार पर तरह तरह के आरोप लगाए जाते हैं। अब तक सीबीआई को सरकारी तोता कहा जाता था। ताजा मामले के बाद भोपाल में सीबीआई के खिलाफ कुत्ते लेकर प्रदर्शन किया गया। पश्चिम बंगाल सरकार और सीबीआई विवाद के बाद सीबीआई को लेकर तरह तरह की टीका टिप्पणी का दौर चल रहा है। भोपाल में सीबीआई के खिलाफ राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने अनोखा प्रदर्शन किया। रोशनपुरा चौराहे पर राष्ट्रवादी कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कुत्ते के गले में सीबीआई लिखकर प्रदर्शन किया और कहा, ये सीबीआई मोदी और अमित शाह की सीबीआई है। सीहोर के प्रभारी मंत्री आरिफ अकील ने कहा कि बुधनी इलाके के विकास में उनकी सरकार कोई कसर नहीं छोड़ेगी। अकील शक्तिपीठ बीजासन धाम सलकनपुर में माघ मेले का उद्घाटन करने पहुँचे थे। पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के विधानसभा क्षेत्र बुधनी के सलकनपुर में प्रभारी मंत्री आरिफ अकील ने नायक बाबा की पूजा अर्चना कर ध्वज चढ़ाया और माघ मेले का विधि विधान से शुभारंभ किया, जिसके बाद कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने आरिफ अकील का स्वागत किया। कांग्रेस कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए अकील ने कहा कि हमारी सरकार लगातार विकास के कार्य करेगी और बुधनी क्षेत्र में कोई कमी नहीं आने देगी। उन्होंने कहा, ताज्जुब की बात यह है कि पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के 15 साल शासन करने के बाद भी सलकनपुर को प्रदेश की धार्मिक महत्व के क्षेत्र की सूची में शामिल नहीं किया गया है। जितना संभव हो सकेगा मैं इस इलाके के विकास के लिए कार्य करूँगा।
पंद्रह साल से जो यहाँ से जीतते रहे, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, आज ट्रस्ट के लोगों की मांग सुन के मुझे शर्म आई। जो आदमी घर ठीक नहीं कर सका, वो बाहर क्या ठीक किया है, लोगों को मुखालता देना उनकी आदत है। उन्होंने कहा कि सरकारी सूची में इसको शामिल करो तो मैं इनका आवेदन जैसे ही आएगा वैसे वहाँ के मंत्री से और मुख्यमंत्री से मिलकर चर्चा करूँगा और व्यवस्था कराऊँगा। और जिस दिन मुख्यमंत्री आएंगे मुझे उस दिन लगता है कि उस दिन वो घोटाला करके जाएंगे। लेकिन शर्म आना चाहिए उन लोगों को जो धर्म के नाम पर राजनीति करते हैं, वो ट्रस्ट में नहीं बना सके, उसको सूची में नहीं कर सके तो क्या करेंगे।
बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा के चेहरे से मिलती जुलती शक्ल वाली अमेरिकी सिंगर जूलिया की तस्वीरें काफी वायरल हो रही थीं कि अब आलिया भट्ट की हमशक्ल का वीडियो सामने आया है। आलिया की हमशक्ल का नाम सान्या है। अनुष्का और आलिया दोनों के फैंस यह देखकर हैरान हैं कि इनके हमशक्ल भी मौजूद हैं। अब एक और लड़की का वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वह बिल्कुल गली बॉय की आलिया भट्ट की तरह नजर आ रही हैं। इसे देखकर ऐसा लगता है कि मानो वह आलिया की बहन हो। यही नहीं, यह वीडियो में एक्ट्रेस की ही तरह परफॉर्म करती भी दिख रही हैं। आलिया की हमशक्ल लड़की का नाम सनाया है और इसका खुलासा उसके इंस्टाग्राम हैंडल से हुआ है। यही नहीं, उसने यह वीडियो पोस्ट किया है जिसमें सनाया गली बॉय के उस सीन को परफॉर्म कर रही हैं जिसमें रणवीर की तरफ देखते हुए आलिया ने कहा, मेरे बॉयफ्रेंड से गुलू गुलू करेगी तो ठोक दूँगी ना उसको। इसमें सान्या भी आलिया की तरह सिर पर स्कार्फ बांधे दिख रही हैं। उसके एक्सप्रेशंस भी कमाल के हैं। दोनों में अंतर कर पाना काफी मुश्किल है। इस बुलेटिन में बस इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज। अब जर्जर भोपाली सुनाएँगे आपको बहरन समाचार।
वेरण समाचार में आपका स्वागत कर रहे हैं, welcome कर रहा हूँ। मैं हूँ जर्जर भोपाली।
और भैया पूरा सुन लेना, ज़्यादा मैं सुनाता नहीं हूँ। अरे भैया कल्याण इनको चाय वगैरह दे दो, जब तक चाय पीते रहेंगे। तो पहला समाचार सुन लो आप। मैं बता रहा हूँ, ये कलकत्ता में क्या है, ये मुख्यमंत्री ममता दीदी और धरने पे बैठ गई हैं, बताओ। इनको काम करने के लिए वोट दिया था, धरने पे बैठ गई। वो वो इनके एक और अधिकारी हैं, पुलिस वाले राजीव कुमार, वो भी बैठ गए, बताओ। ये संविधान की बाटें लग रही हैं वहाँ पे। क्या हो क्या रही है ये? हैं? और ये ये खबर मैं बता रही हूँ दूसरी, ये विजय माल्या वापस आ रहे हैं। अरे भैया, इनको जाने क्यों दिया था? ये मैं तो कह रहा हूँ, ये कैसे फिसल गए इनके, सरकार के हाथों से कैसे फिसल गए? ये पारदी गैंग से मिले होंगे ज़रूर, तेल लगा के पूरे बदन में निकल गए होंगे, बता रही हूँ। और इनको इनको वापस ला रहे हैं, इससे अच्छा ये पैसा वगैरह ले गए, वो वापस लाओ ना। और मुझे लगता है एक तो फ़ायदा होने वाला है इनके आने का, कि नए नए कैलेंडर आ जाएँगे, कैलेंडर जो कील पे टंगते हैं ना हाँ वो हूरे रहती हैं उनमें बारह, बता रही हूँ हाँ बहुत अच्छा कैलेंडर बनाते हैं। और ये खबर इधर इधर से आ रही है, साउथ में है ना, वो इंदिरा कैंटीन चलती है, तो मध्य प्रदेश में अभी अब है ना इंदिरा कैंटीन शुरू होने वाली है, पंद्रह रुपये में खाना मिलेगा, ब्रेकफास्ट लंच डिनर। और मैं बता रहा हूँ, ये तो अच्छी बात है, सारे भिखारी वहीं पहुँच जाएँगे। और किसानों को जो केंद्र सरकार ने दिया है सत्रह रुपये, तो बता रहा हूँ पंद्रह रुपये में काम हो जाएगा, है, लंच मिल जाएगा, ब्रेकफास्ट मिल जाएगा, डिनर मिल जाएगा, और बचा क्या दो रुपये बचत हो जाएगी। हाँ, वो जो ट्रंप है ना, ये ट्रंप हमारे फूफा, इनको फूफी भी आई हैं, अमेरिका के राष्ट्रपति। अरे वो वो क्या है, हमारे स्टूडेंट को बहुत परेशान कर रहे हैं, गिरफ्तार कर रहे हैं। ये, ये कोई, मैं बता रही हूँ, हमने है ना जिस दिन सप्लाई बंद कर दी ना, इंजीनियर डॉक्टर सब ये इंडिया से ही जा रहे हैं वहाँ पे, हमने सप्लाई बंद कर दी, मर जाएँगे, बता रही हूँ मैं। और वो अमेरिका है वाले क्या है, खा खा के पड़े रहते हैं, टुंडे टाइप के हो रहे हैं, बता रहा हूँ, काम वाम कुछ करते नहीं है, काम हम लोग करते हैं वहाँ जाके। हैं, ये कोई, ये कोई इंसानियत है क्या? है, बता रही हूँ क्या क्या चल रहा है। वही सरकार ने ढोल मंजीरे वालों को चौवन करोड़ जो दिए थे ढोल मंजीरे खरीदने के लिए, वो भी वापस कर रही है। अरे भैया पिछली सरकार के ढोल मंजीरे बजा दिए और क्या करोगे? और एक समाचार में इधर पे ढूंढ रहा था, कहाँ पे है ये कुंभ, कुंभ में भी डुबकी लगा रहे लोग। अरे मैं कह रहा हूँ मौका है, जाके डुबकी तुम भी लगा लो भाई, पाप बाप धो लो जितने की है, एडवांस भी ज़्यादा डुबकियाँ लगा लो, तो दो तीन साल के पाप और धुल जाएँगे। और कई नेता लोग हैं ना डुबकियाँ लगा रहे हैं बहुमत के लिए, और मैं कह रहा हूँ मेरे से पूछ तो लो प्यारे, कितनी डुबकियाँ लगानी है तब मिलेगा बहुमत। वो जाते जाते वो क्रिकेट की भी बात कर लेते हैं। और धोनी जो है ना, धोनी अपने पुराने चावल वो है ना आगे निकल गए, उनकी रैंक बढ़ गई है, सत्रहवीं रैंक पे पहुंच गए, बता रही हूँ। है शेर बूढ़ा हो जाता है, लेकिन ये ना कि शेर तो शेर ही रहता है, बता रही हूँ। अब मैं थक गया हूँ, अब मैं जा रही हूँ, नमस्कार।
आप देख रहे हैं दखल NEWS.